Hello everyone, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, पर्यावरण अध्ययन की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में पर्यावरण अध्ययन के टॉप थर्टी क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। इस क्लास में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष सीटेट एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये दो हज़ार बाईस के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, तो इन प्रश्नों को नोट भी कर सकते हैं। कौन कौन से प्रश्नों को आपको नोट करना है वो भी आपको बताने वाला हूँ। सीटेट एग्जाम को कैसे क्वालिफाई करना है, साठ दिन आपको क्या क्या पढ़ना है। अगर आप स्ट्रैटेजी वाली वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे तो कल वीडियो अपलोड हुई, उस वीडियो को जाके देख लीजिए, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। ओके, और भी क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो चलिए सभी को भाई गुड इवनिंग। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दो। सीटेट एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से किसी अध्यापक का कौन सा कथन लिंग पूर्वाग्रह का प्रदर्शन करता है। देखिए, ये लिंग पूर्वाग्रह से हंड्रेड परसेंट कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। बिल्कुल सरल प्रश्न होते हैं। ऑप्शन पढ़िए, तुरंत दीजिए आप इसका जवाब। तो किसी अध्यापक का कौन सा कथन लिंग पूर्वाग्रह का प्रदर्शन करता है? जैसे यहाँ पे पहला ऑप्शन पढ़िए कि विद्यार्थियों तुम सभी ने अच्छा काम किया है, लड़कों तुम हमेशा शोर मचाते हो, लड़कों और लड़कियों चलो हम सब एक खेल खेलें, विद्यार्थियों मैं तुम्हारे प्रदर्शन से खुश नहीं हूँ। तो चारों ऑप्शन को आप लोग देखिए यहाँ पे, फिर आप लोग बताइए यहाँ पे कि लिंग पूर्वाग्रह का प्रदर्शन करता है कौन सा कथन। यहाँ पे ये वाला कि लड़कों तुम हमेशा शोर मचाते हो, यहाँ पे एक जेंडर को बढ़ावा दिया जा रहा है, ठीक है ना, कि लड़कों तुम हमेशा शोर मचाते हो। तो यहाँ पे दूसरा आपका जो है लिंग पूर्वाग्रह दर्शा रहा है, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। होप करता हूँ समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कैसे करना है। जब किसी एक जेंडर को बढ़ावा दिया जाए, ठीक है ना, तभी वहां पे लिंग पूर्वाग्रह आपका होता है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, सौर सेल के निर्माण हेतु किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है। Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram चैनल का नाम है education with Sahil, link video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो सौर सेल के निर्माण हेतु किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? लेड, कॉपर, सोडियम या सिलिकॉन? सिलिकॉन पदार्थ का उपयोग किया जाता है सौर सेल के निर्माण हेतु। ऑप्शन यहाँ पे आपका चौथा वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन लिंग रूढ़िबद्धता का प्रदर्शन करता है? वही जैसे अभी लिंग पूर्वाग्रह था ना, तो वही लिंग रूढ़िबद्धता यहाँ पे लिख दिया गया। जैसे यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है पहला ऑप्शन में कि सामान्यतः लड़कियां लड़कों से बेहतर खाना बनाती हैं, एशियाई लोग खेलों में अच्छे नहीं होते, सामान्यतः लड़कों की तुलना में लड़कियों का पेशी द्रव्यमान कम होता है, लड़कों व लड़कियों ने कुश्ती में हिस्सा लिया। तो इसमें आपको बताना है कौन सा लिंग रूढ़िबद्धता का प्रदर्शन करता है। पहला जवाब पढ़ेंगे कि सामान्यतः लड़कियां लड़कों से बेहतर खाना बनाती हैं। यहाँ पे तुलना की जा रही है लड़कियों से लड़कों से, ठीक है ना। तो यही आपका सबसे बेस्ट है आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, नर चिड़िया बहुत सारे सुंदर बुनावट वाले घोंसले जो है बनाता है और मादा चिड़िया इनमें से सबसे बढ़िया घोंसला अपने अंडे देने के लिए चुनती है। यह कौन सी चिड़िया है? बया, जिसे जुलाहा चिड़िया के नाम से जाना जाता है, या फाख्ता, या दार्जिन चिड़िया, या शकरखोरा। देखिए पक्षी हो गया, पशु हो गया, ठीक है ना, पेड़ हो गया, आवास हो गया, ये जो एक एक चैप्टर्स आपके सिलेबस में दिए गए हैं ईवीएस के, हंड्रेड परसेंट यहाँ से एक एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। मैं मैराथन में सब कवर करा दूंगा, एक एक टॉपिक वाइज क्वेश्चन करा दूंगा, उससे बाहर गारंटी के साथ कहता हूँ कि एक भी प्रश्न आपका ईवीएस का नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो नर चिड़िया बहुत सारे सुंदर बुनावट वाले घोंसले बनाता है और मादा चिड़िया इनमें से सबसे बढ़िया घोंसला अपने अंडे देने के लिए चुनती है। तो वो कौन सी चिड़िया है? जो नर चिड़िया होती है वो मतलब घोंसला बनाती है और जो मादा चिड़िया होती है घोंसला को सिलेक्ट करती है बहुत सारे घोंसलों में से, फिर उसमें वो अपना अंडा देती है। तो वो कौन सी चिड़िया है, उस चिड़िया का नाम बताइए आप यहाँ पे। तो वो है बया, जिसे जुलाहा चिड़िया कहा जाता है, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे पहला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, याद कर लेना है प्रश्नों को। चलिए यहाँ से भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट हर वर्ष सीटेट में पूछा जाता है। देखिए सीटेट में क्या होता है, क्वेश्चन रिपीट बहुत करता है, ठीक है ना, रिपीट बहुत करता है क्वेश्चन। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन से कीट समूह में रहते हैं और उन सभी को विशिष्ट भूमिकाएं बटी हुई हैं? कौन से इसमें जो है समूह में रहते हैं, इसमें बताइए कौन से कीट समूह में रहते हैं। 65 को जवाब दीजिए सब लोग यहाँ पे। तो ततैया, दीमक, चींटियाँ ये सब समूह में रहती हैं, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे आपका जो है दूसरा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, फूलों की पहचान करना है। यहाँ पे उसकी विशेषताएं लिखी हैं उस फूल की, जैसे केवल रात में ही खिलता है, मतलब ऐसा कौन सा फूल है जो केवल रात में ही खिलता है और वो औषधि बनाने के काम में भी लाया जाता है, रंगाई के काम में भी लाया जाता है और पूरे वर्ष भर खिलता है। तो इसमें से कौन सा है बताइए? गुड़हल, गेंदा, गुलाब, धतूरा, रात की रानी, गुड़हल, गेंदा फूल, एंड यहाँ पे चमेली, गुलाब, धतूरा, गुलदाउली, सदाबहार, धतूरा, गुलाब, गुलदाउली। तो यहाँ पे अच्छे से पढ़िए प्रश्न को और छाछाट का जवाब दीजिए सब लोग। देखिए यहाँ पे केवल रात में ही खिलता है तो वो रात की रानी हो जाएगी। औषधि बनाने के काम में लाया जाता है तो गुड़हल का जो फूल होता है वो औषधि में काम आता है। रंगाई के काम में लाया जाता है कौन सा फूल? गेंदा के फूल को रंगाई के काम में लाया जाता है। और पूरे वर्ष भर खिलता है गुलाब का फूल। तो यहाँ पे दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए वीडियो को लाइक कर दो, आज की इस वीडियो में पचास लाइक होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं पचास लाइक कर देना। चलिए अगला प्रश्न है, मधुमक्खियों के छत्तों में मधुमक्खियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये भी मधुमक्खी से क्वेश्चन हर वर्ष को मतलब पूछता है एग्जाम में। चलिए, मधुमक्खियों के छत्ते में मधुमक्खियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन नहीं सही है? सड़सठ का जवाब दीजिए सब लोग। केवल रानी मक्खी ही अंडे देती हैं, छत्ते में कुछ ही नर मक्खियाँ होती हैं, छत्ते में केवल एक ही रानी मक्खी होती है। श्रमिक मक्खी मतलब जो काम करने वाली होती है वो नर मक्खी होती है, तो ये आपका इसमें गलत है। सड़सठ का ऑप्शन दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, यही आपका गलत है, नर मक्खी नहीं होती है। निम्नलिखित में से कौन सा समूह फल का है इसमें? आलू, बैगन, आम, केला, बैगन, मूली, टमाटर, केला, अदरक, केला, भिंडी, आलू। यही प्रश्न पूछे जाते हैं। और मैं बता दूं, अगर आपको प्राइमरी लेवल का सीटेट क्वालिफाई करना है तो आप प्रीवियस क्वेश्चन ही लगाकर आप क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन सा समूह फल का है इसमें? सभी को पता है यहाँ पे, बताइए फटाफट जवाब दीजिए इसमें। बहुत अच्छे, वीडियो को लाइक कर दो सब लोग, शेयर कर दो, चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी यहाँ पे। तो यहाँ पे आलू वाला होगा नहीं, ठीक है ना, ये भी नहीं होगा एंड ये भी नहीं होगा, तो इसमें तो कोई भी नहीं है भाई, ठीक है ना। जैसे आपका केला हो गया, ठीक है ना, आम हो गया, अंगूर हो गया, सेब हो गया, ये सब क्या आते हैं आपके फल में आते हैं, फल के समूह में आते हैं, तो इसमें तो कोई ऑप्शन में नहीं है, ठीक है ना। तो मैंने आपको बता दिया। भारत के अनेक इलाकों में पाई गई बावड़ियों के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? बताइए सब लोग। भारत के अनेक इलाकों में पाई गई बावड़ियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ये जल संरक्षण की पारंपरिक व्यवस्था है, ये पर वर्षा जल संग्रहण और पुनः आवेशन के सिद्धांत पर आधारित है, इनका उपयोग सामुदायिक संसाधन के रूप में किया जाता है। ये आपका नहीं सही कि बावड़ियों का जल पीने के लिए उपयोग में नहीं लाया जा सकता, नहीं, ये आपका गलत था, ठीक है, बावड़ियों के संदर्भ में। एक रेलगाड़ी अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम की ओर जाते हुए कई सुरंगों से गुजरती है, ये सुरंगें किन पहाड़ियों में है ये आपको बताना है। मैप पढ़ के जाना है आपको, मैप, मैप से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, या तो दिशा पूछ लेता है कि इस शहर से इस शहर के बीच में कौन सी दिशा होगी, ठीक है ना। डिस्टेंस वाला क्वेश्चन पूछ लेता है, एक व्यक्ति है इतने किलोमीटर चला, फिर दाएं मुड़ा फिर बाएं मुड़ा, बताइए आप किस दिशा में है। ये क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाना, हंड्रेड परसेंट सीटेट में ये क्वेश्चन पूछता है, हर वर्ष का नियम है। तो एक रेलगाड़ी अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम की ओर जाते हुए कई सुरंगों से गुजरती है, ये सुरंगें किन पहाड़ियों में है? जब मैप आप रीड किए होंगे तभी आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे, तो बाकी तुक्का तो मारना है तो मार लेंगे। पश्चिमी घाट से गुजरती है, ठीक है ना। ऑप्शन यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे भाई, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हाथियों के बारे में सही है? ये क्वेश्चन पिछली बार भी पूछा गया था, ये तो 2022 का पेपर है बट पिछली बार भी पूछा गया था।
बताइए इसमें कौन सा सही है हाथियों के बारे में। 71 का जवाब दीजिए सब लोग। अभिकथन ए क्या है कि हाथियों के झुंड में केवल मादा हाथी और बच्चे हाथी सोते हैं। तर्क आर क्या कह रहा है कि नर हाथी चारों ओर अकेले ही घूमते हैं। तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है यहाँ पे। ओके, तो दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे नीचे कक्षा पाँच के चार बच्चों के खून की जांच रिपोर्ट में उनके हीमोग्लोबिन स्तर के बारे में बताया गया है, इतना इतना है। और इनमें से जो है किन बच्चों में रक्त अल्पता है यानी कि एनीमिया है, ये आपको बताना है। 72 का जवाब देंगे सब लोग। देखिए जो हीमोग्लोबिन की सामान्य सीमा जो होती है वो 12 से 16 होती है, 12 से 16 अगर है तो वो फिट है। चलिए बताइए इसमें 72 का जवाब देंगे सब लोग। तो अमन का 8 है भाई, ये तो कम हो गया, ये भी हीमोग्लोबिन मतलब इसका कम है, एनीमिया से पीड़ित है। राधिका भी पीड़ित है, ये नहीं है, सुरजीत नहीं पीड़ित है, बाकी मारिया भी पीड़ित है, ठीक है ना। तो अमन और यहाँ पे राधिका और मारिया ये तीनों एनीमिया से पीड़ित हैं, ठीक है ना। कौन सा सही हो जाएगा? चौथा वाला। ओके, चलिए 12 से 16 याद रख लेना, 12 से 16 होता है हीमोग्लोबिन की जो सामान्य सीमा होता है, 16 ग्राम डीएल होता है। चिड़ियों की आंखों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एस वन क्या कह रहा है कि सभी चिड़ियों के अपने सिर के दोनों तरफ आंखें होती हैं, चिड़ियां दो भिन्न भिन्न वस्तुओं पर एक ही समय पर दृष्टि केंद्रित नहीं कर पाती। एस वन सही है, एस टू गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है? फटाफट आंसर दीजिए सभी लोग। 73 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? और तब तक भाई वीडियो को लाइक कर दो, लाइक करने में आप लोगों का क्या जाता है, बिल्कुल फ्री में क्लासेस मिलती हैं, बिल्कुल फ्री में पीडीएफ मिलती है, इससे ज़्यादा क्या चाहिए। आप मार्केट में जाओगे तो 500 से 600 रुपए की आपको प्रीवियस पेपर की बुक मिलेगी। मैं फ्री कंटेंट आपको दे रहा हूँ, तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो। 73 का जवाब दीजिए सब लोग। तो यहाँ पे सभी चिड़ियों के अपने सिर के दोनों तरफ आंखें होती हैं, बिल्कुल गलत है। चिड़ियाँ दो भिन्न भिन्न वस्तुओं पर एक ही समय पर दृष्टि केंद्रित नहीं कर पाती हैं, बिल्कुल गलत है, वो केंद्रित कर पाती हैं। ओके, तो यहाँ पे एस वन एस टू दोनों गलत है आपका। 73 का ऑप्शन यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा? एक मिनट, सही है, बिल्कुल सही है आपका, ठीक है ना, मतलब दोनों सही है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। यहाँ पे बाघों यानी कि टाइगर्स की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं उन्हें अंधेरे में आगे बढ़ने और अपना शिकार खोजने में मदद नहीं करता? संवेदनशील गलमुच्छे, विभिन्न दिशाओं में कानों की गति, जोर की गर्जना, सुनने का तीव्र आभास। 74 का राइट आंसर क्या होगा? फटाफट जवाब दीजिए। टाइगर्स की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं उन्हें अंधेरे में आगे बढ़ने और अपना शिकार खोजने में मदद नहीं करता है?
संवेदनशील गलमुच्छे जो होते हैं उनके वो शिकार में मदद करते हैं। विभिन्न दिशाओं में कानों की गति वो भी मदद करते हैं। सुनने की तीव्र आभास ये भी मदद करते हैं। जोर की गर्जना मदद नहीं करता है शिकार खोजने में। ओके, यहाँ पे तीसरा आपका <clears throat> बिल्कुल तीसरा आपका मतलब बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। सॉरी खांसी आ गई थी थोड़ा सा। <clears throat> चलिए यहाँ पे एक तरफ राष्ट्रीय पार्क है, एक तरफ भारत के राज्य हैं, इसमें से बताना है आपको। <clears throat> Sorry, बहुत अच्छे। <clears throat> Video को लाइक कर दो सब लोग। अगर हम यहाँ पे बात करें जिम कार्बेट की, तो जिम कार्बेट आपका कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। काजीरंगा कहाँ पे है? असम में है। रणथंभौर कहाँ पे है? राजस्थान में। गिर कहाँ पे है? गुजरात में है। मिलान कर लीजिए आप लोग। <clears throat> दूसरा वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगला प्रश्न है, जब पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक अपने बच्चों को चिड़ियाघर लेकर जाते हैं तो वह किस उद्देश्य की पूर्ति करना चाहते हैं? <clears throat> आप भी चिड़ियाघर गए हैं या नहीं गए हैं जरूर बताना। बच्चों को जानवरों के संरक्षण के प्रति संवेदनशील बनाना, बच्चों को मज़ेदार तरीके से सीखने का मौका देना, वास्तविक जीवन की परिस्थितियों और कक्षा विद्यार्जन के लिए बीच परस्पर संबंध स्थापित करना, या बच्चों के पशुओं को पालने के कौशल को विकसित करना। <clears throat> 76 का राइट आंसर दीजिए। आप पर्यावरण अध्ययन के शिक्षक हैं और अपने बच्चों को चिड़ियाघर लेकर जाते हैं तो किस उद्देश्य से लेकर आप जाएंगे? हम इस उद्देश्य से लेकर जाएंगे वास्तविक जीवन की परिस्थितियों और कक्षा विद्यार्जन के बीच परस्पर संबंध स्थापित करने के लिए। ऑप्शन तीसरा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रमेश अपनी कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में खोजपूर्ण प्रश्न पूछता है। उपयुक्त उद्देश्य विद्यार्थियों के किस कौशल के विकास का नहीं है? प्रदर्शन कौशल, अवलोकन कौशल, रचनात्मक कौशल या श्रवण कौशल। <clears throat> सभी लोग 77 का जवाब देंगे। रमेश अपनी कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में खोजपूर्ण प्रश्न पूछता है। उपयुक्त उद्देश्य विद्यार्थियों के किस कौशल के विकास का नहीं है? यहाँ पे ये वाला प्रदर्शन कौशल आपका नहीं है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आगे है डियर, सभी लोग जवाब देंगे कि पर्यावरण अध्ययन में निम्नलिखित में से कौन से समस्या समाधान के गुण हैं? बताइए। सृजन, चयन, भाषण, लेखन। <clears throat> 78 का जवाब दीजिए सब लोग। बहुत अच्छे। तो यहाँ पे देखिए सृजन हो जाएगा और चयन हो जाएगा, तो ए व बी आपका दोनों सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, एक ईवीएस शिक्षक के द्वारा प्रयुक्त होने वाली भाषा औपचारिक एवं परिभाषाओं पर बल देने वाली होनी चाहिए, या जो है बच्चों के लिए कठिन होनी चाहिए ताकि वे समझ ना पाएँ, बच्चों की दैनिक यानी कि रोजमर्रा की भाषा से संबंधित होनी चाहिए, प्राविधिक प्रकृति की होनी चाहिए। तो एक ईवीएस शिक्षक के द्वारा प्रयुक्त होने वाली भाषा कौन सी होनी चाहिए? बच्चों की रोजमर्रा की भाषा से संबंधित होनी चाहिए ताकि वो समझ सकें। ऑप्शन तीसरा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आकर्षक एवं प्रासंगिक अनुदेशात्मक सामग्री का उपयोग सहायता है क्योंकि वे जो है सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करते हैं या अधिगम को अधिक अर्थपूर्ण बनाते हैं, या शिक्षकों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सहायता करते हैं, या विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करते हैं। अस्सी का जवाब दीजिए।
आकर्षक एवं प्रासंगिक अनुदेशात्मक सामग्री का उपयोग सहायक है क्योंकि सभी ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करते हैं। ओके, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ईवीएस के शिक्षण में न्यूनतम महत्वपूर्ण क्रियाकलाप की पहचान कीजिए। यहाँ पे विद्यार्थियों से परिचर्चा, कार्यपत्रों पर चित्रों और रूपरेखा को बनाना, अवज्ञाकारी विद्यार्थियों को सजा देना, विद्यार्थियों को बाहर प्रकृति की सैर पर ले जाना। 81 का जवाब दीजिए सब लोग। ईवीएस के शिक्षण में न्यूनतम महत्वपूर्ण क्रियाकलाप की पहचान कीजिए, तो यहाँ पे आपका जो सही होगा ये वाला, अवज्ञाकारी विद्यार्थियों को सजा देना। ठीक है, चलिए भाई अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पर्यावरण अध्ययन पुस्तक में पहेलियों को सम्मिलित करने के उद्देश्य को पहचानिए। जैसे विद्यार्थियों के मन को भ्रमित करना, विद्यार्थियों में तर्क क्षमता विकसित करना, विद्यार्थियों के मन को भ्रमित करना और <clears throat> स्वयं आनंदित होना, विद्यार्थियों को खेल खिलाना। कौन सा सही होगा? ऑप्शन 82 का जवाब दीजिए, फटाफट जवाब दीजिए। वीडियो को लाइक कर दो, लाइक की संख्या बहुत ही कम है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो। लाइक करने से कुछ नहीं होता, बस थोड़ा सा मोटिवेशन आता है और भी आप लोगों के प्रति मेहनत करने का मन करता है। यहाँ पे 82 का ऑप्शन दूसरा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, विद्यार्थियों में तर्क क्षमता विकसित करना। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना अत्यधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि ये प्रश्न संकेतक हैं विद्यार्थियों की जिज्ञासा के लिए, विद्यार्थियों के समझ के अंतर के लिए या विद्यार्थियों की क्षमता के लिए। किसके लिए जो है संकेतक है बताइए? 83 का जवाब दीजिए। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण अधिगम में विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछना अत्यधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि ये प्रश्न संकेतक हैं किसके किसके? ये विद्यार्थियों की जिज्ञासा के लिए और विद्यार्थियों के समझ के अंतर के लिए। ए व बी दोनों आपका सही हो जाएगा। गलत कथन का चयन कीजिए, यहाँ पे गलत कथन का चयन कीजिए। ईवीएस मुख्यतः जैव विविधता के अध्ययन से जुड़ी है, ये बिल्कुल आपका गलत है। ओके, चलिए, एक पर्यावरण अध्ययन शिक्षक होने के नाते आप अपनी कक्षा के औसत छात्रों के लिए क्या करेंगे? उन्हें कई बार अवधारणा लिखने के लिए देना, उन्हें पहली पंक्ति में बैठाकर लगातार मार्गदर्शन करना, उनके कमजोर पक्षों को ढूंढना एवं सुधारने के लिए समाधान खोजना एवं लागू करना, उनको अतिरिक्त कार्यभार में अभ्यास के लिए देना। तो कौन सा इसमें उत्तर सही हो जाएगा? आप एक जो है पर्यावरण अध्ययन शिक्षक होने के नाते अपनी कक्षा के औसत छात्रों के लिए क्या करेंगे? हम यही करेंगे भाई, उनके कमजोर पक्षों को हम ढूंढेंगे और सुधारने के लिए समाधान खोजेंगे और उसको लागू करेंगे। तीसरा आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के क्षेत्र में सम्मिलित है औपचारिक शिक्षा या अनौपचारिक या औपचारिक अनौपचारिक दोनों या विद्यालय शिक्षा। 86 का जवाब दीजिए।
पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के क्षेत्र में सम्मिलित है, औपचारिक एवं अनौपचारिक शिक्षा दोनों शामिल हैं। ठीक है, चलिए, विद्यार्थियों में अवधारणात्मक समझ तब अच्छी होती है जब शिक्षक जोर डालते हैं संवाद पर, लिखित एवं मौखिक परीक्षा पर, पाठ्यपुस्तकों पर, प्रतिस्पर्धा पर। विद्यार्थियों में अवधारणात्मक समझ तब अच्छी होती है जब शिक्षक जोर डालते हैं संवाद पर। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न डियर आपकी स्क्रीन पे है, उपाख्यात्मक अभिलेख में इनमें से क्या नहीं होना चाहिए? समस्याओं पर केंद्रित होना, निर्णायक होना, बच्चों की ताकत और कमजोरियों को पहचानना, बच्चों की रुचि और जिज्ञासा को पहचानना। <clears throat> बताइए क्या नहीं होना चाहिए, यहाँ पे पूछा है। समस्याओं पर केंद्रित होना, निर्णायक होना, ये नहीं होना चाहिए, बाकी ये दोनों होना चाहिए। ठीक है, तो ए व बी दोनों पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, एक ईवीएस की कक्षा में एक शिक्षक चर्चा करता है कि घर की मक्खियां बीमारियां फैलाती हैं। चर्चा के लिए सबसे उपयुक्त सीखने का संसाधन होगा अखबार, स्लोगन्स, पोस्टर, फ्लैश कार्ड। तो सबसे जो उपयुक्त आपका सीखने का संसाधन होगा न्यूज़पेपर, अखबार होगा। लास्ट क्वेश्चन, खेल खेल में पाठ पढ़ाते हुए सरिता विद्यार्थियों को खेल के मैदान में ले जाती हैं और उन्हें अलग अलग दिनों में विभिन्न खेल खिलाती हैं। मीनू उसी पाठ को अलग अलग खेलों के चित्रकार्ड को दिखाकर विद्यार्थियों को पढ़ाती हैं। विद्यार्थियों को अधिकतम शामिल करने में कौन ज़्यादा प्रभावी रणनीति का उपयोग कर रही है? सरिता, मीनू, परिस्थिति पर निर्भर करता है या दोनों? सरिता, मीनू दोनों। तो इसमें सरिता जो है ज़्यादा प्रभावी रणनीति का उपयोग कर रही हैं। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की ईवीएस की क्लास। कैसी रही क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर देना। थर्टी में से कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए हैं अपना रियल स्कोर जरूर बताना। बाकी इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर लेना। Telegram ग्रुप का नाम है education with Sahil, link video description box में है। बाकी कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, आप मुझसे बातचीत भी कर सकते हो। Thank you so much, मिलते हैं अगली क्लास पे। वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much, bye bye, take care.